नमस्कार, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल dbn news में और मैं हूं आपके साथ शिवानी शर्मा। आपको बता दें कि मंगलवार को देश भर में शिक्षक दिवस मनाया गया। इसको लेकर बिहार के दरभंगा जिला के अलीनगर प्रखंड क्षेत्र के विभिन्न विद्यालयों, कोचिंग संस्थानों एवं महादलित टोलों में मंगलवार को हर्षोल्लास के साथ शिक्षक दिवस समारोह का आयोजन किया गया, जिसमें शिक्षकों को सम्मानित करने के साथ बच्चों को स्टेशनरी आदि देकर नियमित रूप से विद्यालय जाने तथा पढ़ाई के लिए प्रेरित किया गया। जन कल्याणकारी सह शिक्षा विकास मंच श्यामपुर द्वारा महादलित टोला श्यामपुर में श्यामपुर निवासी रामविलास सदा के हाथों से पूर्व राष्ट्रपति सर्वपल्ली डॉक्टर राधाकृष्णन की तस्वीर पर माल्यार्पण कर दर्जनों बच्चों को उपहार स्वरूप कलम कॉपी देकर विद्यालय जाने के लिए प्रेरित किया गया।
हम पूरे जन कल्याणकारी सह शिक्षा विकास मंच परिवार के सदस्य पदाधिकारी सभी मिलकर के इस तरह के कार्य करते हैं कि छात्रों को प्रोत्साहित किया जाए, विद्यालय से जोड़ा जाए, उनके शिक्षा की व्यवस्था हो और आर्थिक रूप से बहुत कमज़ोर कोई छात्र है तो उसकी भी मदद हो सके। उसी कड़ी में आज हम पिछले कई वर्षों की भांति आज भी किया है, लेकिन प्रोग्राम को हम आज थोड़ा बढ़ा दिया है कि गांव में ही केवल आयोजित करते थे, जहां क्विज प्रतियोगिता वगैरह भी किया जाता था और ऐसे भी बच्चों के बीच स्टेशनरी वगैरह का वितरण करके उन्हें पढ़ने के लिए प्रेरित किया जाता था। आज जो कार्यक्रम किया गया है उसमें सबसे पहला काम हमने किया है कि महादलित आबादी से जुड़े हुए बच्चे जो विद्यालय से ड्रॉप आउट हैं, विद्यालय नहीं जाते हैं या जिनके बच्चे का नामांकन विद्यालय में नहीं है, उन्हें प्रेरित करने के लिए श्यामपुर के महादलित टोल में हम लोगों ने सबसे पहले सुबह सात बजे कार्यक्रम किया। सबसे पहले वहाँ सर्वपल्ली डॉक्टर राधाकृष्णन जी के तस्वीर पर माल्यार्पण किया और वहीं रामविलास सदा बुजुर्ग हैं, उन्हीं के हाथों से माल्यार्पण करवाया। उसके बाद वहाँ दर्जनों बच्चे इकट्ठा हुए, महिलाएं भी उससे काफ़ी प्रेरित हुई इस कार्यक्रम से, महिलाएं भी जुटी थी और कुछ आम लोग भी वहाँ थे मौजूद। तो बच्चों को संकल्प दिलाया स्टेशनरी वितरण करने के बाद कि हम अब प्रतिदिन स्कूल जाएंगे, पढ़ाई करेंगे और हम लोगों ने वादा किया है कि बच्चों को पढ़ाई में कोई परेशानी होगी तो उनकी परेशानी को हम लोग निपटेंगे जहाँ तक संभव हो सकेगा। उसके बाद फिर यहाँ से चल करके हम अलीनगर में एक कोचिंग क्लास है, आइडियल क्लासेस, उसमें कार्यक्रम था, तो वहाँ भी बड़ा कार्यक्रम था। वहाँ बच्चे तो काफ़ी, माने कई गाँव के बच्चे थे, नौवीं दसवीं ग्यारहवीं के बच्चे सब थे, तो उन लोगों के बीच जाके उन लोगों का भी हौसला बढ़ाया। और वहाँ के बाद फिर माध्यमिक विद्यालय अलीनगर में जो निर्धारित मेरा किया हुआ कार्यक्रम था, मैंने टारगेट रखा था कि सौ बच्चों को, जिसमें दो तरह के बच्चों को प्रमुखता के साथ मुझे लेना था। मैंने कहा था कि जो बच्चे मेधावी हैं ऐसे बच्चे भी नहीं छूटे, और जो आर्थिक रूप से कमज़ोर हैं या कमज़ोर वर्ग के बच्चे हैं वो भी नहीं छूटे। तो सौ बच्चों की सूची प्रधानाध्यापक महोदय से मैंने मांगी थी, वो सूची मुझे मिली। वहाँ सौ बच्चों के बीच स्टेशनरी का वितरण किया गया।
तस्वीर पर माल्यार्पण की गई और विद्यालय के प्रधानाध्यापक जो मध्य विद्यालय के भी हैं और उन्हीं के अंडर में हाई स्कूल भी है, उन्हें तथा हाई स्कूल में एक मात्र दो शिक्षक शमशाद आलम साहब और तारणी प्रसाद जी को सम्मानित किया गया और उसके बाद वितरण किया गया बच्चों के बीच स्टेशनरी। और वहाँ से चलकर फिर हम लोग प्राथमिक विद्यालय नवानगर पहुँचे, जहाँ के प्रधानाध्यापक अवधेश पोद्दार और मीरा झा सहायक शिक्षिका हैं, उनको सम्मानित किया गया। तस्वीर पे माल्यार्पण भी की गई और वहाँ भी दो दर्जन से अधिक बच्चों को स्टेशनरी दे करके प्रोत्साहित किया गया। उन सभी से अपील किया गया, समझाया गया कि नियमित रूप से बच्चे विद्यालय पहुँचें और वहाँ से चलने के बाद मध्य विद्यालय अस्कौल पहुँचे, जहाँ पहले से भी कार्यक्रम आयोजित हुआ था, बहुत भव्य कार्यक्रम था। जानकारी मिली कि कुछ बच्चियों ने, सीनियर बच्चियों ने, आठवें सातवें क्लास की बच्चियों ने नीचे के क्लास में जाकर के शिक्षिका का मतलब क्या कहते हैं, पोशाक पहन करके शिक्षिका के तौर पे अपने आप को जाकर के क्लास में वर्क संचालित किया। उन बच्चों को भी हम लोगों ने प्रोत्साहित किया और वहाँ के प्रधानाध्यापक राकेश कुमार जी को भी हम लोगों ने पाक चादर माला से जो मिथिला की परंपरा है सम्मानित करने का काम किया और वहाँ भी करीब करीब पाँच दर्जन बच्चों के बीच स्टेशनरी हम लोगों ने वितरण किया। वहाँ से चल करके मध्य विद्यालय श्यामपुर पहुँचे, जहाँ के प्रधानाध्यापक राम कुमार यादव जी को सम्मानित किया पाक चादर माले से और फिर यहाँ भी पाँच दर्जन बच्चों को हम लोगों ने स्टेशनरी वगैरह दे करके सम्मानित करने का काम, प्रोत्साहित करने का काम, उत्साह बढ़ाने का काम किया है और बच्चों से कहा है कि नियमित रूप से पढ़ें, अच्छा से पढ़ें, ईमानदारी से पढ़ें और सभी जगह शिक्षकों से भी मैंने अपील किया है कि शिक्षक अच्छी भूमिका में रहें और बेहतर विद्यालय का संचालन करें, पढ़ाई की व्यवस्था को बेहतर से बेहतर बनाएं, ताकि आने वाले समय में हम विशेष रूप से सभी विद्यालय के चिन्हित चयनित शिक्षकों को भी सम्मानित कर सकें। हमारे साथ हमारी टीम के यानी मंच के अध्यक्ष निर्भय कुमार यादव, उपाध्यक्ष विजय कुमार जी, विजय कुमार देव जी और फिर सदस्य इंद्र कुमार मुखिया, जवाहर यादव जी, श्याम कुमार सरपंच भी हैं और मंच के सदस्य हैं श्याम कुमार जी, मनीष कुमार देव और पंकज कुमार वगैरह, मोहम्मद आतिफ हुसैन, नौशाद और कई बच्चे हैं, संदीप मुखिया वगैरह, सारे लोगों ने बहुत अच्छा रोल अदा किया। सभी जगह साथ साथ चले, अब बड़े उत्साह में थे। इन लोगों के अंदर ऊर्जा का संचार हुआ है। हम आशा करते हैं कि भविष्य में भी ये लोग ऐसे सकारात्मक काम करने में मदद करेंगे और ख़ुद भी बढ़ चढ़ करके करेंगे।
दिन भर आज काफिला आपका चलता रहा। आ, कुल मिला के कहा जाए तो सबसे ज़्यादा समय आपने आज पंचायत में दिया है। इसे लोग अब राजनीति से भी जोड़ के देखेंगे।
नहीं, ये तो सरासर गलत है, क्योंकि मैं, ये सही है कि मैं दो टर्म सरपंच भी रहा हूँ और मेरी पत्नी दो बार मुखिया का चुनाव भी लड़ी हैं, लेकिन आज तक मैं पॉलिटिशियन नहीं बन सका हूँ। मैं समाज सेवी हूँ, मैं शिक्षा प्रेमी हूँ, मैं पत्रकारिता भी करता हूँ और ये सारे जो मेरे सोच हैं वो कुल मिलाकर के समाज के प्रति है। हम किसी पद की लोलुपता से नहीं बंधे हुए हैं और न कोई इसमें राजनीति है।
आपको नहीं लगता है जितना भी अच्छा काम करे?
देखने वाले लोग, राजनीति करने वाले लोग इसी नज़रिया से या किसी भी काम को आप करेंगे तो उसको उसी नज़रिया से देखते हैं।
ये देखने वालों की अपनी बात है। शेक्सपियर ने कहा कि खूबसूरती देखने अपनी संकीर्णता है, लेकिन मैं समझ रहा हूँ कि आज भी समाज में अच्छे लोगों की कमी नहीं है, उदारवादी विचारधारा के लोग हैं, ऐसे कामों की हमेशा सराहना होती है और सहायता भी मिलती है, मदद भी मिलती है, प्रशंसा भी होती है। तो मुझे इस बात की थोड़ी भी चिंता नहीं होगी कि कुछ लोग किसी तरह की आलोचना इस पे करें। आलोचना से तो निखार आता है, हम और भी अच्छा कर पाएंगे। अगर इस काम का भी आलोचना हो तो यह दुर्भाग्यपूर्ण होगा कि ऐसे कामों की, की भी आलोचना हो रही है, इसको भी राजनीति से जोड़ के देखा जा रहा है, यह दुर्भाग्यपूर्ण होगा। लेकिन बावजूद उससे मेरे अंदर ऊर्जा ऊर्जा बढ़ेगा, मेरे अंदर हौसला बढ़ेगा। और मैं तो आह्वान भी करता हूँ कि मुझे मशवरा देने के लिए, विचार देने के लिए, विमर्श के लिए, संवाद के लिए सभी लोग स्वतंत्र हैं, जब चाहें मुझसे बात करें। धन्यवाद। देखिए, मेरा मानना यह है कि शिक्षक और शिष्या के बीच तो पिता और पुत्री जैसा रिलेशन है, ये परंपरा से रहा है और आज भी है। तो इस क्षेत्र में जो लोग आ गए हैं अपने आप को टीचर के रूप में स्थापित करें, यही हम संवाद देंगे, फटीचर के रूप में स्थापित न हो। और ये बहुत ही दुर्भाग्यपूर्ण है कि ऐसी घटनाएं घट जाती है। तो मैं यही कहूँगा कि ऐसे लोगों को टीचर होने का कोई अधिकार, कोई हक नहीं है। भूलवश, गलतीवश, किसी कारणवश वो ऐसी इच्छा, ऐसी मंशा पाल लेते हैं और उनको शिक्षक होने की जगह भी मिल जाती है। लेकिन आज भी शिक्षक पूजनीय हैं, शिक्षकों का एक विशेष स्थान है। अपनी संस्कृति के साथ समझौता तो नहीं ही करनी चाहिए। हमारी जो संस्कृति है, जो लिबास है, जो पहनावा है, जो रहन सहन है, जो लाइफ स्टाइल है, उससे समझौता नहीं करना चाहिए। लेकिन भूमंडलीकरण ने बहुत बदलाव ला दिया है, ड्रेस उससे प्रभावित है, बच्चे माता पिता की बातों को फॉलो नहीं कर पाते हैं और ज़बरदस्ती भी कुछ लोग गलत तरीके का लिबास, जो समाज में उसको मान्यता नहीं है ऐसी लिबास को, ऐसे लिबास कुछ बच्चे पहन रहे हैं, तो उसमें कहीं ना कहीं कुछ गलती गार्जियंस की भी है और बच्चों की जो मनोदशा बन गई है वो भी उसके पीछे जिम्मेदार है। यही कहेंगे कि प्रेम पूर्वक अच्छे लिबास में भेजें, लेकिन जो टीचर हैं वो तो मैच्योर्ड होते हैं उम्र के हिसाब से, उन्हें उस लिबास के पीछे नहीं जाना है। उन्हें अपने ड्यूटी, अपने कर्तव्य, अपने कर्म के प्रति और टीचर के प्रति जो बच्चों की श्रद्धा होती है उसकी मर्यादाओं के सीमा में उनको रहना चाहिए। ये बहुत अफसोस की बात है। आपका इशारा है नवानगर की तरफ। नवानगर का जो वो सड़क है जो कोर्थू की तरफ गया है, वर्षों से वो उसी स्थिति में है। और नवानगर कई दृष्टिकोण से हमारे पंचायत का बहुत महत्वपूर्ण गांव रहा है, एजुकेटेड लोग रहे हैं वहाँ, और क्या कहते हैं राष्ट्र आरएसएस के संस्थापक सदस्य स्वर्गीय पंडित उमाकांत झा जी वहाँ के रहे हैं। जेपी आंदोलन से जुड़े हुए दो दर्जन लोग वहाँ के हैं। वहाँ एक बार मुखिया बनने का भी मौका मिला कि वीरेंद्र झा वहाँ के मुखिया भी बने और फिर भी उस रोड की खस्ता हाल, लेकिन खरंजा उन्होंने ही लगाया था। दो हज़ार एक पाँच, दो हज़ार एक पाँच के पीरियड में वो मुखिया थे और खड़ंजा उन्होंने ही लगाया था। लेकिन उस रोड को अच्छी स्थिति में होना चाहिए, चूँकि दो पंचायतों को, दो पंचायत नहीं बल्कि दो प्रखंडों को जोड़ने वाली वो सड़क है, उस सड़क की दशा बदलनी चाहिए, वो पीसीसी होनी चाहिए, कालीकरण होनी चाहिए। ये अफसोस की बात है, ये दुर्भाग्यपूर्ण है।
जन कल्याणकारी शिक्षा विकास मंच के सारे पदाधिकारीगण आज जिस तरह से हम लोग के साथ सुबह से अभी तक सदस्य अभी तक जो वर्क किए हैं, और मैं आपका भी धन्यवाद करता हूं कि आपने मुझे इस प्लेटफॉर्म पर मौका दिया है। और मैं आगे चाहता हूं कि इस विकास मंच के ओर से और अच्छे अच्छे कार्य करते रहूं, इसलिए आपका भी सहयोग चाहिए और आमजनों का भी और हमारे टीमों का भी। मैं निर्भय यादव, जन कल्याणकारी सह शिक्षा विकास मंच अध्यक्ष।
मैं इन संस्था का सदस्य हूँ। मेरा नाम जवाहर प्रसाद यादव हुआ। मैं इस संस्था के माध्यम से आज हर विद्यालय, हर कोचिंग सेंटर पर जा जा करके हम पूरे टीम के साथ छात्र और छात्राएँ के मान सम्मान के लिए, उसको स्कूल जाने के लिए अपने संस्था के तरफ से कुछ बुक या कॉपी कलम से उनका हौसला बढ़ाए हैं और सब।
हम सभी का एक ही लक्ष्य है कि शिक्षा को जितना आगे अच्छे से अच्छे शिक्षा मिल सके लोगों के बीच में, बच्चों के बीच में, और हमारे समाज जिस तरह से शिक्षा में जितना पिछड़े हुए हैं उसको जगाने का काम अच्छे तरीके से हो, इसमें सभी लोगों का सहयोग चाहिए। यही हमारी आकांक्षाएँ हैं, इच्छाएँ हैं।
आज हम सब जन कल्याणकारी सह शिक्षा विकास मंच की ओर से शिक्षक दिवस के के अवसर पर बहुत सारे गाँव में जाके बच्चे सबको प्रोत्साहन किए हैं। इसमें हम आज खुश हैं।
पूरे देशवासियों को शिक्षक दिवस की शुभकामना देना चाहते हैं हमारे जन कल्याणकारी सह शिक्षा विकास मंच की ओर से। और देखिए, हमारी जो संस्था है, ये हमेशा से 2004 में इसका गठन किया गया था, तब से लेकर के आज तक जन से जुड़ा हुआ क्षेत्र में हमेशा से ये काम करते आ रहे हैं। जो समाज से जुड़ा हो, जो लोगों से जुड़ा हो। जैसे बताएँ कि हमारे साहब आज का जो प्रोग्राम था, इसमें बच्चों को प्रोत्साहित करना और टीचर को सम्मानित करना था, तो वो हम लोग किए। और हमारा लक्ष्य है कि इसके माध्यम से आगे और इससे बड़ा से बड़ा कार्य किया जाए। मेरा नाम पंकज कुमार साहू है।